आज हम बनाएंगे सहजन फली की सब्ज़ी बिल्कुल नए तरीके से, नए स्वाद में। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो चलिए इसे कैसे बनाया जाता है शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने सहजन फली को अच्छे से काट करके रख लिया है। उसके सारे जो छिलके होते हैं वो मैंने अलग कर लिया। अब उसे हमें पानी में डाल देना है इस तरीके से और इसे हम रब करते हुए अच्छे से धो लेंगे। इसके वगैरह जो थोड़ी बहुत डस्ट वगैरह लगी होगी ना वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी। तो इस तरीके से बस पानी डाल के एक से दो बार अच्छे से रब करते हुए धो लें। उसके बाद कोई भी कॉटन कपड़ा या फिर किचन टॉवल पे हम इस तरीके से इसे फैला लेंगे और इसे अच्छे से पोंछ लेंगे। पोंछने से ये फ़ायदा होता है, इसके ऊपर थोड़ी बहुत जो पानी होती है वो सूख जाती है अच्छे से। जब हम इसे फ्राई करेंगे तेल की छींटे बिल्कुल भी नहीं आएंगे। उसके बाद हम इसे प्लेट पे इस तरीके से निकाल कर इसे साइड में रख लेंगे। तो लीजिए, मैंने इसे प्लेट पर निकाल करके इसे हम साइड कर लेते हैं। दूसरी तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक मिक्सर का जार लिया, उस पर हम डाल देंगे एक चम्मच साबुत का धनिया, आधा चम्मच जीरा, पाँच से छः काली मिर्च, दो सूखी हुई लाल मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, छः से सात लहसुन की कलियाँ, एक बड़े साइज़ का टमाटर जिसे मैंने स्लाइस में कट कर लिया है, दो चम्मच पानी डाल करके इसका एक फ़ाइन स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे बहुत अच्छे से पीस लिया है और जो मसालों का टेक्सचर होना चाहिए ना, एकदम फाइन होना चाहिए, एकदम बारीक होना चाहिए। दरदरा बिल्कुल भी ना पीसें, इस रेसिपी में दरदरी अच्छी नहीं लगती है, तो एकदम बारीक ही पीसें। उसके बाद हम ले लेंगे इधर एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल से ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, सरसों का तेल ही यूज़ करिएगा। उसके बाद तेल गर्म होने के बाद मैंने इस पर डाल दिया सहजन फली को। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इसे अच्छे से पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। ये देखिए, और इसे तब तक पकाना होता है इसी तरीके से जब तक कि इसका कलर जो है ना एकदम चेंज ना हो जाए और ये जो सहजन फली है ना बहुत अच्छे से नहीं पक जाए, इसे तब तक पकाना होता है। कई लोग इसे खाना पसंद नहीं करते हैं, पर ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से हमारे सहजन फली पे एक अच्छा सा कोटिंग आ गया है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर का। बस इतना ही आपको सहजन फली को यहाँ पे फ्राई करना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे दूसरे प्लेट पर निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले इसके जो एक्स्ट्रा ऑयल होती है इस तरीके से निथारते हुए हमें इसे प्लेट पर निकाल लेना है। ये देखिए, तो इसी तरीके से हम सारे सहजन फली को अपने प्लेट पर इस तरीके से निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तेल बिल्कुल भी नहीं सूखा है, है ना, जितनी तेल थी उतनी ही है। ये सहजन फली आप जब भी फ्राई करें, इसकी जो सहजन फली है तेल बिल्कुल भी नहीं पीती है। उसके बाद हम इसी ऑयल में डाल देंगे दो बड़े साइज का आलू, जिसे मैंने पतले पतले स्लाइस में काटा है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, मतलब ठीक मीडियम ही है, है ना। तो इस तरीके से आलू डालेंगे बनाकर तो बच्चे भी बड़े शौक से खाते हैं। अगर आपको आलू पसंद ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं, पर आलू डालकर बनाएंगे ना, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आ जाता है।
इसी तरीके से आलू को भी हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होते तक। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमारे आलू का कलर भी चेंज हो गया है, बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है। तो बस उसे हम एक प्लेट पर निकालेंगे इस तरीके से। आपने सहजन की फली तो हज़ारों बार बनाए होंगे और अनेकों बार खाए होंगे, पर एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा दोस्तों, इसका स्वाद जो है एकदम डिफरेंट आता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो ट्राई ज़रूर करिएगा, अपना सुझाव हमें दीजिएगा। देखिए उसी ऑयल में मैंने आधी छोटी चम्मच मंगरेला मतलब करायत डाल दिया है, जिसे कलौंजी भी कहा जाता है। आधा चम्मच मैंने इस पर कूटा हुआ सौंफ डाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, साथ ही डाइजेस्ट पे भी बहुत अच्छा वर्क करता है। उसी के बाद मैंने इस पर एक बड़े साइज का प्याज ऐड किया, जो कि मैंने पतले पतले लंबे लंबे स्लाइस में काटा था। और बस इस तरीके से इसे मिक्स करते हुए हमें प्याज को अच्छे से पहले तो पका लेना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। और प्याज को तब तक पकाना है जब तक कि प्याज का कलर जो है चेंज ना हो जाए, एकदम गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और ये अच्छे से पक ना जाए। तो इस पहले तो हमें मिक्स कर लेना है, उसके बाद प्याज को अच्छे से पका लेना है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी जो प्याज है वो पक चुकी है, कलर भी इसकी लगभग चेंज हो गई है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ उठा के, ये देखिए बहुत अच्छे से यहाँ पर प्याज हमारी पक गई है। इतना ही प्याज पकाएंगे। उसके बाद हमें इस पे ऐड कर देना है जो हमने मसाला पीस कर रखा था वो ऐड कर देंगे। जार में थोड़ा पानी डालेंगे, उसे भी डाल देंगे, वेस्ट नहीं करेंगे। और इन सभी मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इस मसाले को भून लेंगे, अच्छे से पका लेंगे, क्योंकि अभी इसमें थोड़ा बहुत पानी है और प्याज वगैरह जो है ना अच्छे से मसालों के साथ मिक्स हो जाए। और ये देखिए पानी भी कम हो गई है, मसाले बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर भी जो है पक चुके हैं और ऑयल भी हमारे यहाँ पर सेपरेट होने लगी है। इसी स्टेज पे हम इस पे डालेंगे सूखे मसाले। तो सबसे पहले हम डालते हैं एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। बस इतना ही मसाला ऐड करेंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले तो हमने मसाले जो पीसा था ना उस पर धनिया जीरा डाला था, इस वजह से हम धनिया जीरा का पाउडर अभी यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि सहजन फली में मतलब कम मसाले वाली जब बनती है ना इसकी ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो मसाला कम ही यूज़ करेंगे। उसी के साथ हम इस पर फ्राई किए हुए सहजन फली और आलू को ऐड कर देंगे। मसालों के साथ हमें अच्छे से भून लेना है इन सभी को। ये देखिए फ्रेंड्स, ताकि मिर्च मसालों का जो फ्लेवर है हमारे सहजन फली पे आलू पे बहुत अच्छे से आ जाए। अच्छे से मिक्स करते हुए लो फ्लेम पे हमें इसे तीन से चार मिनट तक इसी तरीके से मिक्स करना है। ये देखिए करीबन मुझे चार मिनट हो चुके हैं मसालों के साथ सहजन फली और आलू को भूनते भूनते। बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी इस तरीके से अगर आप बनाते हैं तो। बस इतना ही आपको भून लेना है मसालों के साथ। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे करीबन एक गिलास पानी। अगर आपको इसकी ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है तो आप इसमें पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। ये देखिए मैंने एक गिलास पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर दिया इस तरीके से।
सहजन फली में तो बहुत सारे अनेकों फ़ायदे पाए जाते हैं। कई लोग खाना पसंद नहीं करते हैं, पर इस तरीके से बनाएंगे, नहीं खाने वाले भी दो की जगह दस रोटी खाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है। ढक करके मैंने इसे दस मिनट तक पका लिया लो फ्लेम पे। और वाह, देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही शानदार हमारे यहाँ पर सहजन फली की सब्ज़ी बन करके तैयार हुई है। ग्रेवी भी देख सकते हैं ना बहुत ही ज़्यादा पतली है ना ही बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी बनी है, एकदम परफेक्ट बनी है, है ना। तो आपको चलिए मैं एक सहजन फली भी तोड़ कर दिखाती हूँ यहाँ पर। वाह, इतने अच्छे से पक गई है फ्रेंड्स, ये देखिए। और एकदम साबुत है हमारी सहजन फली, बिल्कुल भी बिखरी नहीं है। कई बार लोगों की सहजन फली जो कढ़ाई पे पकाने के बाद टूट फूट जाती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है। सारे सहजन फली हमारे एकदम साबुत के साबुत हैं और ग्रेवी भी इसकी एकदम अच्छी बनी है। आलू भी बहुत अच्छे से यहाँ पर पक चुकी है। इतना ही कुक करना है बस फ्रेंड। और लीजिए, बहुत ही शानदार सुपर डुपर टेस्टी receipe यहाँ पर हमारी सहजन फली की ये receipe बन करके तैयार हुई है। तो बस हरा धनिया डालकर इसे हमने गार्निश कर दिया और बस इसे आप चावल, पराठा, रोटी किसी के साथ भी खाइए, सबके साथ बहुत अच्छी लगती है।
receipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज की ये receipe कैसी लगी और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की रोज़ एक नई receipe लेकर आती हूँ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नए receipe के साथ, तब तक बाय बाय, अपना ख्याल रखिए। Thank you friends.